Hello friends, my name is Rajan इस वीडियो में मैं आपको पताऊंगा कि हम awesome card hover effect कैसी create कर सकते हैं with the help of HTML, CSS and bootstrap आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे cards create करके रखे हुए हैं और आप देख सकते हैं कि यह कितने awesome लग रहे हैं और जब मैं इन पे hover करता हूँ तो देखिए कितना must hover effect है यह guys अगर आपको वीडियो से related कोई भी कोई है आप मुझे instagram पर message कर सकते हैं मैं अपने instagram id का link इस वीडियो के description में देदूँगा आप वहाँ जाके मुझे follow कर सकते हैं तो चलिए हम इसे create करना start करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको इसका folder structure दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मैंने आप एक folder create किया हुआ है new card hover effect नाम से और इसके अंदर images नाम का folder है और CSS नाम का folder है CSS के अंदर हमारी CSS की file है और images के अंदर 6 images है और यहाँ पे एक index file है मैंने यहाँ पे Nurse XML की file को और CSS की file को sublime text में open किया हुआ है आप देख सकते यह CSS की file है और यह HTML की file है और यहाँ पे मैंने link tag का यूज़ करके अपनी CSS की file को HTML की file के साथ link पहले ही कर दिया है आप देख सकते हैं और यहाँ पर हम bootstrap का यूज़ करेंगे तो यह हमने bootstrap का cdn लगा रख है तो मैं आपको बता देता हूं कि bootstrap का cdn कहां से लगाना है तो google पर चलते हैं यहाँ पर आपने सर्च करना है bootstrap cdn और इस website को open कर लेना है bootstrap cdn.com और आपके सामने website open हो यहाँ पर मैं 4.6.0 version यूज़ कर रहा हूं तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा यहाँ पर arrow पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको link tag मिल जाएगा जैसी आप इस पर click करेंगे यह copy हो जाएगा और आप यहाँ पर title tag के बाद इसे लगा दीजिए और अब मैं आपको बताता जाएगी मैंने यहाँ पर pop-ins font सर्च किया हुआ है जो कि मैं यूज़ करूँगा और यहाँ पर इसे click करूँगा और जो भी style आपने यहाँ पर use करना है उस पर यहाँ पर just आपने click करने जैसी की मुझे यहाँ पर regular यूज़ करने और light 300 और यहाँ पर medium 500 जो भी आपने क्लिक कर दिने select this style पे और यहां से link tag को copy कर लेना है और यहां पे लगा देना है जैसी कि मैंने यहां पे लगा रख है आप देख सकते हैं और इस CSS property को use करना है जहां भी आपने इस font का use करना है तो इसे मैं copy करता हूं और यहां पे एक अलग से रख लेता हूं तो guys I hope कि आपको CDN कैसे लगाना है और google font का CDN कैसे लगाना है तो चलिए अब हम यहां पे coding स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं यहां पे section tag तो use करूंगा इसे मैं class दोंगा py-5 यह हमारी bootstrap की class है जिससे की top bottom से padding आ जाएगी और यहां पे div create करूंगा class देदूंगा container container के अंदर एक div create क अंदर है one dot jpg और alt attribute का use करूंगा इसके अंदर में लिखूंगा image और image track को यहां पे मैं bootstrap की class देदा हूं img-fluid img box div के बाद यहां पे div create करूंगा जिसको मैं class दोंगा content underscore info और इसको मैं एक और class दोंगा padding के लिए p-3 जिससे की चारो साइड से padding आ जाएगी content info div के अंदर यहां पे मैं h2 tag का use करूंगा h2 tag के बाद यहां पे मैं h3 tag का use करूंगा और h3 के बाद यहां पे मैं p-tag का use करूंगा और तीन को content मैं यहां से copy कर लेता हूं copy यहां पे जाके मैं paste करूंगा तो सबसे पहले मैं इसको यहां से cut करता हूं p-tag में डाल देता हूं इसको cut करता हूं h3 में डाल देता हूं और इसको मैं cut करता हूं h2 में डाल दूंगा और इसको मैं सही कर देता हूं तो आप देख स सकते हैं यहां पर image आ चुकी है और यहां पर content भी आ चुक है तो ऐसे ही अब मैं पांच column और create कर लेता हूं तो आप देख सकते हैं column यहां पर start है और यहां पर close है तो इसे मैं copy करूँगा एक दो तीन चार पांच और images यहां पर change कर देता हूं छे पांच चार तीन दो save refresh आप देख सकते हैं यहां पर छे column create हो चुके हैं यहां पर आप image और text अपने हसाब से change कर सकते हैं अब मैं इसकी CSS करूँगा तो सबसे पहले यहां पर मैं img box की CSS करूँगा तो इस class को copy करता हूं डॉट लगा के paste कर दूँगा img box को मैं box shadow दूँगा 0 12 pixel 60 pixel RGBA 0,0,0,0,0.12 करसर में से दूँगा pointer img box को CSS देने के बाद यहां पर मैं content info को CSS करूँगा class copy करता हूं डॉट लगा के paste content info को मैं position दूँगा relative bottom में इसका कर दूँगा 0 guys अगर आपको positioning के बारे में deeply अच्छे से समझ रहे हैं तो इसके उपर मैंने एक further video create किया हुआ है जिसमें आप position के बारे में अच्छे से समझ सकते हैं उस video में मैंने पूरे examples के साथ समझा है हुआ है position के बारे में तो उस video का आप देखके position के बारे में समझ सकते हैं मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के description में दे दूँगा तो चलिए इसे में continue करता हूँ यहाँ पर मैं transform का use करूँगा translate y minus 50% background color hash fffff width में यहाँ पर दूँगा 80% margin में यहाँ पर दूँगा और font family मैं यहाँ से copy करता हूँ यहाँ पर paste कर दूँगा और transition का यहाँ पर मैं use करूँगा 0.8s all save browser में जाके refresh तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर CSS हमारी आ चुकी है अब मैं यहाँ पर h2 की CSS करूँगा तो content info class को copy करता हूँ यहाँ पर paste करूँगा जो की parent class है इसके अंदर जो h2 है उसको मैं font size दूँगा 22 pixel margin में कर दूँगा 0 font weight मैं use करूँगा 500 h2 को CSS देने के बाद यहाँ पर मैं h3 की CSS करूँगा सो इसे मैं copy करता हूँ paste करता हूँ h2 की जगा h3 h3 को मैं font size दूँगा 20 pixel font weight मैं हाँ पर दूँगा 400 color मैं हाँ पर दूँगा hash 808291 color देने के बाद margin दूँगा top bottom से 3 pixel left right से 0 h3 की CSS करने के बाद यहाँ पर मैं p tag की CSS करूँगा p tag को मैं margin दिरता हूँ 0 font size 13 pixel font weight 300 color मैं से दूँगा जो की हमने h3 को दिया था copy यहाँ पर paste save करता हूँ browser में जाके refresh तो आप देख सकते हैं कि h2, h3 और p tag की CSS भी हो चुकी है अब हम इस पे hover effect add करेंगे तो यहाँ पे मैं inner box पे लगाँगा hover effect तो इसको मैं copy करता हूँ dot लगाके paste करूँगा colon hover जब हम inner box पे hover करें तो जो content info है उसको हमने दिया था transform translate y minus 100% इसको मैं दे दूँगा पहले हमने दिया था 50% इसको मैं कर दूँगा 100% और bottom में इसे दूँगा 10 pixel save browser में जाके refresh तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारा hover effect कितना अच्छे से work कर रहा है so guys इस video में इतना ही thanks for watching your video please like my video and subscribe to my channel bye bye take care मिलते है अगली video में